दोस्तों, मैं jhansi ke raja gangadhar rao ji ki chhatri पे आया हुआ हूँ, जो कि बहुत ही खूबसूरत है और इसका निर्माण आज से करीब डेढ़ सौ साल पहले jhansi की rani laxmi bai जी ने करवाया था। तो दोस्तों again welcome back to my YouTube channel AK world jhansi blog में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ से हम इस स्मारक के अंदर की तरफ चलते हैं और आप लोगों को मैं दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये बनाया गया है और इसके बारे में क्या कहानियाँ प्रचलित हैं। दोस्तों दोस्तों ये जो छतरी आप देख ही रहे होंगे, ये जो बाहर का स्ट्रक्चर है आप देख ही रहे होंगे, काफ़ी पुराना है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को बताया करीब डेढ़ सौ साल पुराना है। दोस्तों यहाँ पे जैसे ही gangadhar rao जी की मृत्यु हुई थी अठारह सौ बासठ में, उसके बाद इस छतरी का निर्माण jhansi की rani laxmi bai जी ने करवाया था। दोस्तों इसके बारे में बहुत सारी कहानियाँ प्रचलित हैं। देखो दोस्तों, हम लोग अंदर की तरफ आए हुए हैं। यहाँ पे जैसे आप एंटर करते हो ना, सामने की तरफ एक अच्छा सा गार्डन हुआ करता है ये, बट यहाँ पे अभी क्या है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। यहाँ पे फुलवारी वगैरह फिर से लगाई जा रही है। तो जैसे ही आप अंदर की तरफ चलते हो, यहाँ पे चार पार्ट में छोटे-छोटे से बगीचे बनाए गए हैं। दोस्तों आप लोग देख ही रहे होंगे, देखिए आप जैसे, और इसके बीच में जो स्मारक स्थल है gangadhar rao जी का, वो बनाया गया है और जगह जगह पे इस टॉम के ऊपर चढ़ने के लिए रास्ते बनाए गए हैं। दोस्तों ये देखिए, ये सामने की तरफ आपको स्मारक दिखाई दे रहा था। तो दोस्तों जो मैं इसके बारे में बता रहा था कि जो ये स्मारक होता है ये मृत्यु के बाद ही बनाया जाता है। तो जैसे ही gangadhar rao जी की मृत्यु हुई तो इसका निर्माण हुआ। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे एक पीछे की तरफ तालाब भी बना है जिसका नाम लक्ष्मी ताल है। उसके बारे में मैं आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा भी। दोस्तों दोस्तों आप लोग gangadhar rao जी के बारे में तो जानते ही होंगे, ये jhansi के raja थे और इनकी मृत्यु के बाद इनकी पत्नी यानी कि rani laxmi bai यहाँ पे शासिका बनी, यहाँ पे राज किया उन्होंने और अंग्रेज़ों से युद्ध किस तरीके से करा, ये सारी कहानी आप लोगों को पता ही है। दोस्तों ये देखिए, ये है वो स्मारक जिसके बारे में आप लोगों को बता रहा था। इसमें आठ पिलर हुआ करते हैं बीच में और चारों तरफ एक एक पिलर होते हैं जिस पे ये पूरा टॉम खड़ा हुआ होता है और इसके बीच में ही उनका स्मारक स्थल यानी कि उनकी कब्र बनी हुई होती है। हिंदू धर्म में ऐसा नहीं होता, बट उनके नाम का एक स्मारक बना दिया जाता है जिसको कब्र स्थल भी बोल सकते हैं। दोस्तों यहाँ से जब आप आगे की तरफ जाओगे ना, सामने की तरफ, तो वहाँ पे एक छोटा सा तालाब बनाया गया है और उसके चारों तरफ बैठने के लिए काफ़ी अच्छी सुविधाएं हैं। raja gangadhar rao की मृत्यु के बाद दोस्तों rani laxmi bai जो थी वो यहाँ पे पर डे शाम के टाइम आया करती थी और सामने की तरफ उनका एक मंदिर भी बना हुआ है जहाँ पे वो पूजा भी किया करती थी, जो मैं आप लोगों को आगे video में दिखाऊंगा। ये है दोस्तों वो तालाब जिसके बारे में आप लोगों को बता रहा था।
देखिए आप लोग, ये जो टॉम्ब है दोस्तों, ये जो स्मारक है चारों तरफ से फूलों से ढका हुआ है, चारों तरफ से। अभी तो क्या है कि यहाँ पे फुलवारी का काम चल रहा है, इसलिए वो सारी चीज़ें आप लोगों को दिखाई नहीं दे रही होंगी। ये देखिए जिस तालाब के बारे में बात कर रहा था, यहाँ से इस तालाब के नीचे से यहाँ पे पहले सुरंग हुआ करती थी दोस्तों नीचे जाने के लिए, जहाँ से ये सुरंग सीधा महल की तरफ खुलती थी, रानी महल के पास, बट अब उनको पूरे तरीके से बंद कर दिया गया है। ये वो तालाब था। ये चारों तरफ से ये देखिए कितना खूबसूरत है। चारों तरफ से इसमें एक गार्डन, एक मैदान है जिसमें बहुत सारे फ्लावर्स और पेड़ पौधे लगे हुए हैं और बीच में स्मारक है जो आप लोगों ने देखा था अभी। दोस्तों जो rani laxmi bai थी, उन्होंने अंग्रेज़ों से युद्ध करते हुए अपने आप को वीरगत किया था। इनके बारे में बहुत सारी कहानी प्रचलित हैं और फेमस भी हैं। दोस्तों जो raja gangadhar rao थे वो अपनी पत्नी से ज़्यादा फेमस नहीं हो पाए क्योंकि उनकी मृत्यु जल्दी हो गई थी और एक बीमारी के कारण वो मर गए थे। कहा जाता है कि उनकी मृत्यु का कारण उनका मतलब बहुत ज़्यादा प्रेम था, उनको एक अपने राज से, अपने स्वराज से बहुत ज़्यादा प्रेम था और उसके लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते थे। कहा जाता है कि अंग्रेज़ों से उन्होंने एक डील करी, एक पत्र लिखा अंग्रेज़ों को, क्योंकि जब raja gangadhar rao बीमार रहने लगे तो उन्होंने अंग्रेज़ों को एक पत्र लिखा और उसमें बोला कि मेरी मृत्यु के बाद मेरी पत्नी और मेरे बच्चों को किसी तरीके से कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए और मेरे जो jhansi के लोग हैं उनको भी कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। इस तरीके से उन्होंने एक पत्र लिखा और वो पत्र जब उन्होंने अंग्रेज़ों को देने ही वाले थे, यानी कि ब्रिटिश शासक जो थे उनको दे रहे थे, उसी टाइम पे उनके गले में मतलब एक दुख के कारण, एक करुण करुणा के कारण उनके मन में एक अजीब सा मतलब उनका मन हुआ और वो वहाँ पे गिर गए और उसी समय ही उनकी मृत्यु हो गई दोस्तों। क्योंकि वो बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, उनको बहुत ज़्यादा दुख था उस टाइम पे और वो बीमार थे, ये तो सभी को ही पता है, तो इस वजह से उनकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों। तो ये उनका स्मारक स्थल था और स्मारक के जस्ट पीछे ही दोस्तों ये मंदिर बने हुए हैं, शिव जी का और शंकर जी का मंदिर है यहाँ पे, शिव जी का मंदिर और हनुमान जी का मंदिर है, ये दोनों ही पास पास में बने हुए हैं। और सामने की तरफ ही rani laxmi bai का मंदिर है जहाँ पे वो डेली पूजा करने के लिए आती थी। अपने नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को वो मंदिर भी दिखाऊंगा। और इसके जस्ट पीछे रानी ताल है, यानी कि laxmi bai का ताल है जो उनके नाम से यहाँ पे फेमस है। वो देखिए वो तालाब है और वो मंदिर सामने दिखाई दे रहा है। अपने नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को वो सारी चीज़ें दिखाऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतने। अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा दोस्तों, जिसमें कि आप लोगों को मैं rani laxmi bai का मंदिर दिखाऊंगा जहाँ पे वो पूजा अर्चना करने के लिए डेली जाया करती थी। तो उस मंदिर के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों, बाय।